सब्सक्राइब नाव और प्रेस्ट बेल आइकन नेवर मिसन अपडेट और यहां पर आपको additional setting पर क्लिक करना है और यहां पर आपको second वाला option select करना है language and input और यहां पर आपको निचे scroll करना है तो अभी हमने यहां पर G keyboard को select किया हुआ है तो यदि आपने कोई और keyboard को select किया हुआ है या आपने कोई install किया है तो आपको यहाँ पर उसे select करना होगा तो अभी हम यहाँ पर simply G keyboard पर click करते हैं और यहाँ पर आपको text correction का option दिख जाएगा तो इस पर click करना है और आपको यहाँ पर निचे scroll करना है तो यहाँ पर आपको correction का option दिख जाएगा auto correction तो अभी यहां पर यह चालू है तो अभी हम इसे off करते हैं तो अभी हमारा correction off हो चुका है तो अभी यहां पर कुछ भी आप type कर सकते हैं तो अभी automatically change नहीं होगा तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही